सुप्रभात बेटा, good morning. How are you all? Fine, okay. आप लोगों के अभी टर्म वन के एग्ज़ाम हो के चुके हैं, ओके। और आप लोगों ने पेपर भी लिख लिया है स्कूल में, आपने दे भी दिया है ना सारे सब्जेक्टों के पेपर, ओके। तो अब क्या है, पी टर्म वन के बाद क्या आएगा बेटा? पी टी वन, फिर टर्म वन, ऐसे ही अब पी टी टू आएगा, फिर बाद में टर्म टू आएगा, ओके। तो अब पी टी टू के लिए हम आगे के जो लेसन है, लेसन सेवन तक हमने टर्म वन में ले लिया, ओके। उसके बाद पी टी टू के लिए हम पार्ट आठ से करेंगे, पार्ट आठ है ना। इसके बाद जितने भी लेसन हम लेंगे वो आपको सिलेबस बता देंगे, ओके। लेकिन उससे पहले हम क्या करेंगे, एक बार वापस से अपनी कक्षा थ्री विषय हिंदी में क्या करेंगे बेटा, वर्णमाला का एक बार रिवीजन करेंगे वापस से। मतलब स्टार्टिंग में हमने शुरू में पढ़ी थी ना, जब हम आप लोग स्टार्टिंग में जब थर्ड क्लास में आए थे, है ना, इसीलिए हम एक बार वापस से इसका अभ्यास करेंगे, क्योंकि आपको बहुत दिन हो गए और आप लोग क्या करते हो, वर्णमाला को बार बार नहीं देखते हैं ना। एक बार जब मैडम ने शुरू में लिखवाया बस उसी समय ध्यान से पढ़ा होगा और लिखा होगा, उसके बाद नहीं देखा होगा किसी ने भी, ओके। इसलिए हमें बार बार वर्णमाला को रिवीजन करते रहना चाहिए, क्योंकि जिससे अगर हमको ये अच्छे से आ जाएगा और मात्राएँ अच्छे से आ जाएंगी तो हम आराम से लेसन पढ़ भी सकते हैं, ओके। और क्या कर सकते हैं, आराम से हिंदी में कोई भी लेसन पार्ट हमको पढ़वा दो, हम अच्छे से पढ़ सकते हैं, ओके। तो इसलिए हम क्या करेंगे बेटा, वापस से एक बार वर्णमाला स्वर और व्यंजन का अभ्यास करेंगे और बारह खड़ी जो मात्रा होती है ना वो मैं आपको बताऊंगी, ओके। तो सबसे पहले स्वर में क्या, स्वर में क्या आता है बेटा, स्वर ग्यारह होते हैं, ओके। तो सबसे पहले क्या है, अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह, ओके। ये हमारे स्वर हो गए। स्वर कितने होते हैं, ग्यारह होते हैं। ग्यारह मीन्स यहाँ तक, औ तक। इसके बाद ये अनुस्वार होता है और ये विसर्ग होता है, ओके। तो स्वर कितने होंगे बेटा, ग्यारह होते हैं औ तक। उसके बाद इसको हम अनु अनुस्वार बोलते हैं और विसर्ग बोलते हैं। आप लोगों ने ये सीखा भी होगा, ओके। अब वापस नीचे देखते हैं बेटा, व्यंजन। व्यंजन कितने होते हैं, थर्टी थ्री, थर्टी थ्री। और बाकी का ये जो नीचे होते हैं ना, छ, त्र, ज्ञ, श्र, ये इसको हम संयुक्त व्यंजन बोलते हैं। केवल यहाँ तक व्यंजन वर्ण होते हैं, हा तक, श, स, स, ह तक, ओके। एक बार वापस पढ़ेंगे इसको, क, ख, ग, घ, ण, च, छ, ज, झ, ण, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, स, स, ह, छ, त्र, ज्ञ, श्र, ओके? ये श, स स, ह, यहाँ तक हो गए व्यंजन वर्ण। उसके बाद ये संयुक्त व्यंजन, जैसे छ, त्र, ज्ञ, श्र, इनके हम अलग अलग शब्द बनाते हैं ना, कक्षा, शिक्षा, रिक्शा, है ना? इस तरह से इसके त्र के हम बनाते हैं पत्र, नेत्र, पुत्र, और इसके ज्ञा से ज्ञानी के ज्ञा, ज्ञानी, ज्ञात, आज्ञा, श्र से श्रमिक, श्रीमान, है ना, श्रीमती, इस तरह से ये संयुक्त व्यंजन शब्द हो गए। और व्यंजन वर्ण कितने होते हैं? तैंतीस होते हैं, ओके। अब आगे एक बार देखते हैं, ये जो बुक है मैं आपको करा रही हूँ इसमें, ये हमारे सिलेबस की बुक नहीं है, हमारी क्लास की बुक नहीं है, वैसे ही बुक है, वो मैं आपको थोड़े चित्र आपको अच्छा लगेगा इसलिए मैं आपको इस किताब में से पढ़ा रही हूँ, ओके। पहचान करा रही हूँ कि अ, आ, इस तरह से हम बोलेंगे इसको, अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अहा, ओके। अब यहाँ पे हमको पहचानना है, जैसे यहाँ पे अलग अलग दे दिए शब्द, ओके। अब उल्टे सीधे शब्द दे दिए आपको स्वर के, तो हम पहचान सकते हैं। इसको कैसे पहचानेंगे? तो ये क्या लिखा हुआ है बेटा? ए, ए से एड़ी, ये बड़ी ई से ईख, फिर ये अ अनार का अ, ओ से ओखली। अब यहाँ पे तो हमको स्टार्टिंग में तो अ, आ, ई, ई ऐसे दे रखा है, लेकिन यहाँ पे कैसे दे रखा है? उल्टा सीधा दे रखा है। अगर आपको, अगर ये पूरा स्वर आता होगा तो आप अच्छे से अपने आप इसको सही करके भी लिख सकते हो और पहचान भी सकते हो, है ना। तो अब हम इसमें कहाँ क्या ढूंढेंगे? अ, आ, आ, आम ढूंढेंगे, तो आम का है ये रहा, ओके। ये अलग तरीके से है, ये उल्टा सीधा है, केवल पहचानने के लिए कि आपको पहचान, पहचान सकते हो कि आपको समझ में आ गया है तो आप अच्छे से पहचान सकते हो। कोई पूछेगा ये क्या है बेटा, तो ये क्या है? ऊ से उल्लू, ये औ से औरत, ये बड़े ऊ से ऊन, ये ई से इमली, अनुस्वार, फिर ये आई से I D, एड़ी, है ना, ऐनक भी बोलते हैं, और आ से आम। इस तरह से हम केवल ये पहचानने के लिए हैं, ओके। अब देखते हैं बेटा पीछे थोड़ा नेक्स्ट इसमें क्या है, ये वापस से ही क ख ग है ना, व्यंजन वर्ण है, ओके। तो व्यंजन वर्ण में ये तो मैंने अभी आपको करा दिया, क ख ग घ ण च छ ज झ ण ट ठ ड ढ ण त थ द ध न प फ ब भ म य र ल व श स स ह। अब देखो यहाँ पे केवल व्यंजन वर्ण कितने हैं, श श स ह तक। उसके बाद में ये कौन से शब्द आ गए? संयुक्त व्यंजन शब्द। ये अलग अलग बन रहे हैं ना, क श करके छ, फिर त्र और ये ज्ञ है ना, ज्ञा से ज्ञानी और श श्रमिक का श होता है, ओके। अब इसी तरह से यहाँ पे देखो पहचानने के लिए दे रखा है व्यंजन वर्णों को उल्टा सीधा तो हम अलग अलग पहचान सकते हैं। तो ये क्या है? गा है गाय का। का कमल कहाँ है? ये रहा। ये क्या है? टा टमाटर। ये क्या है? पा पतंग। ओके, इस तरह से हम इसको पहचान सकते हैं। ये क्या है? ठा टटेरा। ओके, अगर हमको ये व्यंजन वर्ण अच्छे से आएँगे तो ये उल्टे सीधे दे रखे हैं तो हम इनको ढूंढ सकते हैं। अभी मैं पूछूँगी कि फा फल का फा कहाँ है, तो आप इसमें ढूंढोगे कि फा फल का फा कहाँ है, ये रहा फा फल का। ला लट्टू का ला कहाँ है, ये ला लट्टू का ला। ओके, ये जा जग वाला जा। ओके, अगर हमको स्वर व्यंजन अच्छे से आते हैं तो हम अच्छे से इनको पहचान सकते हैं और इसीलिए ये अलग अलग तरह से मतलब आपको उल्टे सीधे करके दे रखे हैं जिससे कि आप अच्छे से पहचान सको। ओके, तो ये ग ख ग ये सब ऐसे ही। ओके, अब इस तरह से बेटा मैं आपको इस थोड़ा बार खड़ी बताती हूँ। ओके, ये बुक में तो आपको समझ में आएगा, पहले ग है फिर धा है। ओके, तो मात्रा आपको सिखाती हूँ। मात्राएँ आपने पहले, पहले भी ऑलरेडी मैंने आपको सिखा दी है, मात्राओं का अभ्यास कराया था ना आप लोगों को। जैसे ये सबसे पहले कौन सी मात्रा आती है? आ की मात्रा। तो इससे क्या, कौन सा शब्द बन रहा है? काम। फिर ये छोटी की मात्रा, इसको आप अच्छे से कर लोगे और वर्णमाला को अच्छे से कर लोगे तो आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आ जाएगा। ये सब आपके दिमाग में होना चाहिए, ये मात्रा है। ओके, फिर है छोटी की मात्रा, तो की, इसको छोटी की मात्रा को कहाँ लगाते हैं? वर्ण के आगे। फिर यह है बड़ी की मात्रा, बड़ी की मात्रा ये केवल इतनी सी मात्रा है, यही आपको अच्छे से अगर दिमाग में आ जाएँगी तो हमें हिंदी एकदम आसान हो जाएगा पढ़ना। ओके, ये हमें ध्यान में रखना है कि छोटी की मात्रा कहाँ लगती है, बड़ी की मात्रा कैसे होती है। ओके, और वर्ण पहचानने आ जाएँगे। ओके, इस तरह से आपको कित बार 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 आप वर्णमाला करोगे, दो तीन बार करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। फिर ये छोटी की मात्रा लगाई या की, कैसे बोलेंगे इसको? की, तो ये किताब। ओके, बड़ी की मात्रा लगाई वर्ण के पीछे, ये वर्ण वर्ण है, यहाँ पे लगाई छोट आगे और यहाँ लगाई पीछे, तो क्या बन गया? कीमत। ऐसे ही ये है छोटे ऊ की मात्रा, तो ये कहाँ लगाएँगे? कहाँ पे लगाई? कु, तो कैसे पढ़ेंगे इसको? कुल। ऐसे ही बड़े ऊ की मात्रा है इसके बाद, तो ये लगाएँगे कहाँ पे, तो क्या बोलेंगे इसको? कू, ऐसे खींच के बोलेंगे। ओके, जैसे हमने बड़ी की मात्रा को भी थोड़ा खींच के बोला की, कू। अब मैं मात्राओं का अभ्यास और वर्णमाला आपको वीक में एक दिन ज़रूर बताऊंगी। ओके, आपको बार बार आपको भी करते रहना है जिससे आपको मात्राएं अच्छे से समझ में आ जाएंगी। ओके, एक पीरियड में हम हमेशा मात्राओं का वर्णमाला का अभ्यास करेंगे। ओके, कू, कूल, के, के की मात्रा, केला, फिर दो मात्रा आई की मात्रा, दो मात्रा ऐसे आएंगी, कई, तो कैसा, कैसा। फिर है ओ की मात्रा। अब ये सारे स्वर वर्ण हैं, देखो इनसे ही सारी मात्राएं बनी हुई हैं। जो स्वर वर्ण है ना, अ आ इ ई उ ऊ ए ऐ ओ औ री अंग अहा, तो इस इनसे ही तो सारे मात्राएं बनी हुई हैं। देखो औ, फिर ये री की मात्रा है, ऋषि की है ना, ये अनुस्वार हो गया, इसको हम कैसे बन, बनाएँगे? कंकड़, मंद, नंदन, इस तरह से बनाए थे ना शब्द। और ये विसर्ग, ये क, ये नमः, प्रातः, ये सब मैंने आपको पढ़ाए थे ना पहले, ओके? तो इस तरह से हमने मात्राओं का अभ्यास भी कर लिया। ये मैं आपको एक बार वीक में हम लोग इनका अभ्यास ज़रूर करेंगे लाइव क्लास में, ओके? और आप लोग भी इनको अच्छे से लिख लेना, ओके? ये जो मात्रा है इनको आप आराम अच्छे से लिख लेना। आ की मात्रा कौन सी होती है? डंडे वाली मात्रा। छोटी ई की कैसे होती है? जो वर्ण के आगे लगाते हैं। फिर कौन सी मात्रा है? ये बड़ी ई की मात्रा। उसके बाद छोटे ऊ की मात्रा ऐसे आती है, बड़े ऊ की मात्रा को थोड़ा ऐसे उल्टा करके लिखते हैं ना। ए की मात्रा ऐसे लगाते हैं, आई की मात्रा को दो मात्रा ऐसे टच करके लिखते हैं, ओके। औ की मात्रा ये रही, डंडा है और ये ऐसे लगा हुआ है। ऐसे ही औ की मात्रा, ये ओ की है, ये औ की है, ये री की मात्रा है। री कहाँ लगती है? यहाँ नीचे लगाते हैं वर्ण के, ओके। अनुस्वार, ये अनुस्वार हो गया, लाइन खींची है उसके ऊपर बिंदी है, ऐसे लगाई है ना क, इससे क्या बन गया? कंकड़, ऐसे बोल रहे हैं ना हम बोलने में। और ये अ ह मतलब ये विसर्ग है, नमः, प्रातः, है ना, इस तरह के जो शब्द आपको सिखाए थे। तो ओके बेटा, आज हमने मात्राओं का और वर्णमाला, स्वर और व्यंजन का अभ्यास किया है, ओके। अभी आपको बार खड़ी भी बीच में बताऊंगी, लाइव क्लास में भी समझाऊंगी आपको, है ना, और बार खड़ी भी आपको बताऊंगी। बार खड़ी में क, का, की, की, कु, कु, जिस शब्द पे ये जो मात्राएं लगाते हैं ना, जैसे का पे ये का वाली लाइन हो गई सारी, इसी तरह से हम खा पे यहाँ पे जैसे हमने खा लिख दिया, ओके, और इस पे हम आ की मात्रा लगा देंगे तो खा बन गया। इसी तरह से खा पे ई की मात्रा लगाएंगे खी बन गया, फिर खा पे बड़ी की लगाएंगे खी बन गया, खा पे ऊ की लगाएंगे खू बन गया। इस तरह से मैं आपको बारह खड़ी भी सिखाऊंगी, ओके बेटा। आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये सब, और लाइव क्लास में मैंने आपको समझा दिया है, ओके। तो आप लोगों को भी रोज़ वर्णमाला, स्वर और व्यंजन का अभ्यास करना है और मात्राओं का अभ्यास करना है। सबसे पहले आपको वर्णमाला पहचाननी है, वर्णमाला का अभ्यास हमको अच्छे से आना चाहिए, ओके। ये जो वर्णमाला है जैसे उल्टे सीधे दे रखी है, तो आपको ये सब वर्ण है जो पहचानने आने चाहिए कि ये उल्टे सीधे लिखे हुए हैं बेटा, ये सही तरीके से नहीं है ना, सही तरीके से ये है। ये केवल आपको पहचानने के लिए है कि अगर आपको वर्णमाला पूछा जाए कोई भी, तो आप वर्णमाला में कोई भी वर्ण पूछा जाए तो आप बता सकते हो, ओके। तो हमने स्वर और व्यंजन का अभ्यास किया है, ओके। और ये देखो, आपको मैंने कितनी बार बताया है कि क वाली लाइन में केवल यहाँ तक ही वर्ण आएंगे। बहुत बच्चे क्या करते हैं, च लेके यहाँ से शुरू कर देते हैं, लेकिन ये चा वाली लाइन उसके नीचे ही आएगी। ऐसे ही टा वाली लाइन, टा को हमको यहाँ से शुरू नहीं करना है, ओके। इस तरह से ता वाली, प वाली, या वाली, और जितने वर्ण लिखे हैं एक लाइन में आपको उतने ही वर्ण लिखने हैं, ओके बेटा। तो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया है ना। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको अपना नया पार्ट पी टी टू के लिए नया पाठ अभ्यास कराएँगे ना, हम नया पाठ कौन सा है? पाठ आठ है, बंदर बाट। ओके, उसका हम अच्छे से पढ़ के अभ्यास करेंगे। ओके, वो एक नाटक जैसा है। ओके, उसको हम अच्छे से पढ़ेंगे। ओके, तो आप लोग भी अब अच्छे से रहना बेटा। Take care, bye.